दोस्तों नमस्कार, NEW TRADERS DAILY HELP में आपका स्वागत है। मैं हूं राजेंद्र यादव। हम लोग देख रहे हैं BANKNIFTY और NIFTY का प्रोडक्शन। आज हम प्रेडिक्शन करेंगे, देखेंगे कि BANKNIFTY और NIFTY आज क्या किया और कल क्या कर सकती है। देखिए आज की 8 तारीख है। BANKNIFTY 5 मिनट का टाइम फ्रेम, ठीक है, और आज की तारीख है 8। ये देख लो 8 तारीख है और ये है फ्लैट ओपन हुई है ये, ये। तो ये हम 5 मिनट का, ये है हमारी 5 मिनट की कैंडल। अब देखिए मैं रोज ही बताता हूँ आप लोग, अगर हमारी ये पहली कैंडल का, जैसे पहली कैंडल का टॉप और बॉटम, पहली कैंडल का हमारे टॉप और बॉटम यानी रेजिस्टेंस और सपोर्ट, ठीक है ना, इसको दूसरी तीसरी कोई भी कैंडल ब्रेक कर दे। देखो ये कैंडल ने, ये दूसरी है और ये तीसरी कैंडल है, इसने देखो ये ब्रेक करके क्लोज कर दिया है, ठीक है ना। तो इसके बाद हमारी एंट्री भले ये देखो यहाँ पे देखो, लेकिन हमारी एंट्री यहाँ पे नहीं बनेगी। हमारी एंट्री कब बनेगी? जब ये एक स्विंग बना देगी, और स्विंग बनाने के बाद में इसने स्विंग बनाया, स्विंग बना के और हमारे रेजिस्टेंस को, इस रेजिस्टेंस को ब्रेक कर दिया, ठीक है। अब हमारी एंट्री यहाँ पे बन गई और यहाँ से जो एंट्री बनी तो यहाँ से चलो यहाँ तक तो ठीक है, यहाँ आई। अगर यहाँ पे किस कोई रुका होगा या नहीं रुका होगा तो यहाँ से यहाँ तक का एक टारगेट इसने दिया, ठीक है। और फिर इसके बाद में इसने क्या किया, यहाँ पे सस्टेन किया काफ़ी देर तक, यहाँ पे सस्टेन किया। तो ये जो इस एरिया में सस्टेन किया, इसका हम टॉप और बॉटम एक ऊपर और एक नीचे लाइन खींच दिए। अब जब इस लाइन को इसने ब्रेक किया, ब्रेक कर-, करके क्लोज कर दिया यहाँ पे, तो यहाँ से फिर एक एंट्री हुई और यहाँ आके हम यहाँ पे हमने फिर एक एक सेफ, ये जो सेफ ट्रेडर्स हैं, सेफ ट्रेडर्स के लिए एक ट्रेड यहाँ पे हमको मिल गया। ये कितना है, 600 से लेके 400 तक, ये 200 पॉइंट है। ये 200 पॉइंट का एक ट्रेड ये मिला हमको बिल्कुल सेफ ट्रेडर्स के लिए। और यहाँ से अड़तालीस एक सौ से ये अड़तालीस पचास समझ लो, नहीं यहाँ पे हम एंट्री यहाँ पे लिए हैं, यहाँ पे तो सैंतालीस नौ सौ, नौ सौ से लेके आठ सौ, साढ़े आठ सौ समझ लो, ये डेढ़ सौ पॉइंट का ये हमको ये मिला है, ठीक है। अब देखते हैं इधर आके देखते हैं, असली कमाल यहाँ होता है, असली कमाल वहाँ नहीं होता है। देखो मैंने कल आपको बताया था कि अब क्या होने वाला है। पहले ये कैंडल थी ग्रीन, और ग्रीन के बाद में ये देखो रेड कैंडल बनी, लेकिन बहुत छोटी सी, ठीक है। मैंने बोला था कि गैप डाउन ओपन होने की संभावना है, हालांकि चलो गैप डाउन नहीं ओपन हुआ, लेकिन देखो मार्केट फिर भी नीचे की ही तरफ आई। तो हमारा देखो ये बन गया ना, यम सेटअप बन गया ना। अब यहाँ पे है ये देखो, थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आप लोग देखिए, ठीक है। इसने क्या किया है, ये हैमर के भी लो को ब्रेक कर दिया है, ठीक है। और एक सेटअप और है, देखो अगर ये वाली कैंडल पिछले दिन की, पिछले दिन के लो को ब्रेक कर देती है तो फिर बहुत मुश्किल से फिर ऊपर जाती है, फिर वो नीचे की तरफ ही जाती है। तो इसने देखो प्रीवियस डे के पिछले दिन का लो भी ब्रेक करके कर दिया और नीचे की तरफ आई, और हमारा ये है यम बना दिया, ठीक है ना। अब कल के लिए, कल ये क्या कर सकती है, कल फिर से ये नीचे की तरफ आएगी, क्योंकि अब इसको देख लो, ये पहुंच चुकी है सैंतालीस चार सौ, चार सौ पचासी। ये देखो छोटी सी विक दिख रही है, सैंतालीस चार सौ पहुंच चुकी है ये। ये देखो छोटी विक दिख रही है ना, सैंतालीस चार सौ पहुंच चुकी है। और कल ये सैंतालीस, ये सैंतालीस, सैंतालीस पे पहुंचेगी। इसके बाद जब सैंतालीस ब्रेक कर देगी तो हमारा सपोर्ट ये है, ठीक है ना।
अब यहाँ पे छियालीस दो सौ तीन सौ के पास यहाँ पे, यहाँ हमारा सपोर्ट है और यहाँ तक आने की संभावना है। ये यहाँ दो दिन में तीन दिन में यहाँ से आएगी और यहाँ से फिर देखो बाउंस बैक करती है या इसको भी ब्रेक करती है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको ध्यान देना है। देखो जब आप ऐसा इस चीज़ पे ध्यान दोगे तो इसमें आपका प्रॉफिट क्या होगा। जैसे आप, आपके समझ में ये आ गया कि मार्केट नीचे की तरफ ही जाने वाली है, सिनारियो बन चुका है, सेटअप बन चुका है, ये सेटअप बन गया है, ठीक है। और यहाँ पे जो कैंडल बनी है वो बता रही कि अब हम नीचे ही जाएंगे, तो आप यहाँ पे पुट साइड एंट्री लेंगे और यहाँ निकलेंगे, आपको बड़ा प्रॉफिट होगा, ठीक है। तो अब कल भी उम्मीद है कि कल भी मार्केट नीचे ही जाएगी, ठीक है ना। चलिए अब चलते हैं निफ्टी की तरफ। निफ्टी को दे, देखते हैं निफ्टी ने क्या किया है। निफ्टी भी देख लो, ये आठ तारीख है, पाँच मिनट का टाइम फ्रेम निफ्टी। अब इसमें देखो निफ्टी का ये है, ये है सपोर्ट और ये है रजिस्टर, ये, ये है रेजिस्टेंस, ठीक है ना। पहले क्या करती है, पहली या दूसरी कैंडल, देखो दोनों कैंडल, पहली कैंडल क्या करती है, ऊपर जाके क्लोज कर देती है, लेकिन ये हमारा एंट्री यहाँ पर नहीं बनती, ठीक है ना, हमारी एंट्री यहाँ पर नहीं बनती। फिर ये क्लोज करने के बाद फिर से जब वो वापस आत-, आती है तो देखो यहाँ पे आके हमारे सपोर्ट करती है, ठीक है। सपोर्ट को क्लोज करने के बाद में ये नीचे आती है, पिछले दिन का जो क्लोजिंग है उसको ब्रेक कर देती है, और जब इसको ब्रेक करती है तो यहीं पे हमारा सेटअप बनता है नीचे आने के लिए, ठीक है। अगर आपने यहाँ नहीं लिया तो फिर ठीक है, कोई बात नहीं, इसके लिए तैयार रहिए। ये जो हम लोग ये स्विंग का इंतज़ार करते हैं, ये स्विंग यहाँ पे क्लोज हुआ और यहाँ पे बनती है अपनी एंट्री। अब यहाँ के बाद में देखो मार्केट कितना नीचे आया, ये है अपना एंट्री पॉइंट इक्कीस छः सौ, छः सौ पचास करीब, और आया है कितना, इक्कीस पाँच सौ, यानी डेढ़ सौ पॉइंट। डेढ़ सौ पॉइंट का एक ही ट्रेड डेढ़ सौ पॉइंट का है, ठीक है ना।
कितना बढ़िया आज मार्केट थी। चलो भाई अब देख लेते हैं वो वनडे में ये क्या कर रही है। एकदम सेम वही चीज़ यहाँ भी बन रही है, देख लो। ये थोड़ा सपोर्ट पे आके रुकी है, लेकिन जैसे ही ये गैप डाउन या फ्लैट ओपन होगी, नीचे की तरफ एक बार मार्केट चली तो ये यहाँ आके रुकेगी। यानी अभी इक्कीस पाँच सौ है, इक्कीस दो सौ के ऊपर, इक्कीस हज़ार के आसपास में ये आके, ये इक्कीस हज़ार का है, तो ये इक्कीस हज़ार पे आके रुकेगी। एक दिन में आए, दो दिन में आए, मतलब ये भी निफ्टी भी नीचे ही आने वाली है। इसका कारण देखो, रीजन क्या है, रीजन नीचे आने का ये है कि देखो इसका क्या है, ये हाई जो है इसने ब्रेक नहीं किया, ठीक है ना। यही BANKNIFTY में भी है। BANKNIFTY में क्या किया, इस हाई को, इस हाई ने ब्रेक नहीं किया और मार्केट नीचे की तरफ आ गई, निगेटिव हो गई मार्केट, ठीक है। तो ये देखना, अब हम लोग देख लेते हैं कि कल हम लोग निफ्टी और BANKNIFTY को कैसे ट्रेड करेंगे। तो चलो देखते हैं कि हम कल BANKNIFTY को कैसे ट्रेड करेंगे। ये है हमारा फ्लैट एरिया। अगर यहाँ पे हमारी, यहाँ पे अगर हमारी BANKNIFTY ओपन होती है, ओपन होके क्लोज हो जाए, नहीं ओपन हो, ओपन हो और यहाँ पे सस्टेन करे, देखो ऐसे ये सस्टेन की हुई है, यहाँ पे आके ऐसे करिए ना, ऐसे यहाँ पे करे और करके ऊपर जाए या नीचे जाए, किसी भी साइड जाएगी। जैसे ही हमारे रेजिस्टेंस को या सपोर्ट को ब्रेक करके क्लोज करेगी, जो अगली कैंडल होगी उस पर हम एंट्री ले लेंगे, ठीक है। अगर नहीं करती है तो आज के जैसे हम लोग इंतज़ार करेंगे। काहे का इंतज़ार करेंगे? एक स्विंग का। देखो ये बाहर निकली ना, दूसरी तीसरी कैंडल बाहर आई, फिर इसने गई और ये स्विंग बनाया और इसको जब ब्रेक किया, ठीक है। तो आज हमारा सेटअप बना था ना, बढ़िया सेटअप बना था, यहाँ पे एंट्री लेना है अपने को, ठीक है। तो इसमें हमारा टारगेट क्या होगा? अगर ये फ्लैट ओपन होती है तो हमारा टारगेट क्या होगा? पहला टारगेट हमारा सैंतालीस छः सौ फ्लैट, सैंतालीस छः सौ, फिर सैंतालीस सात सौ। ये साइकोलॉजिकल सब रेजिस्टेंस है, ठीक है ना, सैंतालीस सात सौ और फिर सैंतालीस आठ सौ।
ठीक है, ये है हमारा टारगेट कॉल साइड का। पुट साइड का हमारा टारगेट होगा सैतालीस चार सौ, सैतालीस पाँच सौ और सैतालीस छः सौ। अगर ये गैप अप ओपन हो जाए, कहाँ पे हो जाए, अगर ये गैप अप कहीं पे हो जाए, आठ सौ पे हो जाए, सैतालीस आठ सौ के आसपास या सात सौ के आसपास यहाँ पे गैप अप ओपन हो जाए, तो हम क्या करेंगे, तब हम क्या करेंगे, सैतालीस सात सौ पे अगर हो गई तो हम क्या करेंगे, तो हम अगर यहाँ पे सैतालीस छः सौ सात सौ सात सौ पे हो जाती है तो हम क्या करेंगे, तो हमारा टारगेट क्या होगा, शायद हमारा टारगेट होगा कॉल साइड का सैतालीस आठ सौ, सैतालीस नौ सौ और अड़तालीस। पुट का होगा, ये कॉल का है, पुट का होगा, पुट का होगा यहाँ सैतालीस छः सौ और सैतालीस पाँच सौ, सैतालीस चार सौ। ठीक है, अगर गैप डाउन ओपन हुआ, गैप डाउन हो गया इधर सैतालीस तीन सौ के आसपास में, तो टारगेट क्या होगा कॉल साइड का, कॉल टारगेट होगा गैप डाउन में, गैप डाउन में कॉल साइड सैतालीस चार सौ, सैतालीस पाँच सौ, सैतालीस छः सौ। और पुट साइड का गैप डाउन में सैतालीस तीन सौ, सैतालीस दो सौ, सैतालीस एक सौ। आइए अब निफ्टी पे चलते हैं। निफ्टी पे अगर निफ्टी कल फ्लैट ओपन हो जाए यहाँ पे, तो हम क्या करेंगे, हमारा ट्रेडिंग सिनारियो वही रहेगा, ठीक है, जो था। और जैसे हमने अभी आपको बताया ना, बार बार देखो रिपीट करूँगा टाइम जाएगा, ट्रेडिंग ट्रेड करने का हमारा वही रहेगा। और हमारा टारगेट क्या होगा फ्लैट में, हमारा टारगेट क्या होगा, पहला टारगेट ये है इक्कीस पाँच सौ साठ, दूसरा टारगेट ये है इक्कीस छः सौ और तीसरा टारगेट ये इक्कीस छः सौ बीस। ये हो गया कॉल साइड का। पुट पुट साइड का होगा इक्कीस चार सौ अस्सी, इक्कीस चार सौ बीस और इक्कीस तीन सौ अस्सी। ये होगा पुट साइड का टारगेट फ्लाइट में। अगर ये gap gap down, gap up open हो जाए तो मान लीजिए ये यहाँ पे गैप अप हो जाती है 500 के आसपास। यहाँ थोड़ा बड़ा कर देता हूँ आप लोगों को दिखे। अगर यहाँ पे गैप गैप अप ओपन हो जाए 500 के आसपास, 540, ये 500 के आस, 560, 540 के आसपास यहाँ पे, तो हमारा टारगेट क्या होगा? तो हमारा पहला टारगेट ये होगा कॉल साइड का इक्कीस पाँच सौ अस्सी और दूसरा टारगेट ये है इक्कीस छः सौ बीस और इक्कीस छः सौ साठ। ये हो गया कॉल साइड का गैप अप पे। और पुट साइड क्या होगा गैप अप पे? इक्कीस इक्कीस पाँच सौ बीस, इक्कीस चार सौ अस्सी और इक्कीस चार सौ। ये होगा पुट साइड गैप अप पे, ठीक है। और अगर गैप डाउन ओपन हो गया तो गैप डाउन हो जाए इक्कीस चार सौ पचास के आसपास, तो टारगेट क्या होगा? पहला टारगेट होगा पुट कॉल साइड का इक्कीस पाँच सौ, इक्कीस पाँच सौ पचास और इक्कीस छः सौ। पुट साइड का टारगेट होगा इक्कीस तीन सौ पचास, इक्कीस तीन सौ और इक्कीस दो सौ पचास। तो दोस्तों ये था हमारा निफ्टी और BANKNIFTY का प्रेडिक्शन। हम लोगों ने कल जो प्रेडिक्शन किया था आज सेम वही काम हुआ है। और आज हम लोग जो प्रेडिक्शन कर रहे हैं, जो अंदाज़ा लगा रहे हैं, कल भी वही होगा, ऐसा उम्मीद रखते हैं, क्योंकि हमारा ये जो सेटअप बना है ये वाला, ये सेटअप जो हमारा बना है ये हमको प्रॉफिट ज़रूर दिलाएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। कल हम मिलेंगे फिर एक नए वीडियो में, लेकिन उसके पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक comment share कीजिए। आज के लिए इतना ही, कल मिलेंगे फिर एक नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।